स्ट्रेंज लगा लोगों ने ये भी पुझा की वीडियो बना रही हो मैं तो कुल मोटू हूँ तो मैंजे ककड़ी में हूँ ममी पुरा खर कोड रहा है कर्मा पुझा की तेयारी हो रही है अर अब इदे टावल बना है कोल दू कल दू किसमें गिफ्ट है किसको बनारी हो वी क्या करे यहों क्यों वीडियो बनारी हो वीडियो बनाना बन करो सब्सक्राइब कर देखिए अमारा चिलगोजा सा प्यारा रवी जो है सोकर उड़ गया है क्या कर रहा है मेला रहा है सिंग लोड़ा रहा है उसे जित पोई को यह कोई बर लागार होने तो बड़े-बड़े सिंग हो जाएंगे तुम एपना सर मेरे सर पियो पटक तक रह कम पक वैसे बैवाई इसके रहा है कि तो क्या हो जाते है फबर है को प्रेंटे शुझ चाएंगेr कियो है बोते बटान। जोड़ा नीज पर जाएगे जोड़ा हो जाएंगे बरस करने से देखते हैं फ्रेंट्स इसके अलग अलग बाना एक चीज दिखाँ फ्रेंट्स ये देखिए पेट्टू नाम का पेट जो है कितना बड़ा हो गया है खा खा कर ठूस ठूस कर मैं दूखर माज़ा की तयारी होरी है क्योंकि बिसकर्मा पूजा आने वाला है आंसी ये देखिए ममी ने पूरे घर में जहांचा जो दिवाल की योदि है न मट्य वगरा वो उखर गई थी वहापर पहले मट्टी दिया फिर गोबर दिया और इसके बान ममी कौँ जिस से पो बहुत चड़ जाता है ना रवी तुमको चाटेगी तुमको तुमको काटेगी तुमको काटेगी बाग रही है शब चुन्ना से अर तुम क्यों लिया चाड़ू मैं पटाइग कहने के यावि दूंगे ना किस में है कितना दम चलो देखते हैं हम में है सबसे जादा दम हम किसी से नहीं है दम जिलो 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 भी माँ मुजिक मैलौ जार मैलौ जारू अभी भफ यह देखो भईर तू राम रवी को अभी भी पेट पुजा कर रहा है, थूस रा है ना रवी रवी एको बिसकीट दो ना कहों से हो जाते हैं तो भई अभी क्या हो रावी नाई नाई हो गया विन अभी तयार होगा यह देखिये रारति ने सारी चीज़े जो है लाकर रखी ए और आर्ति अभी इसे तयार करेगी बहुत राजकुबाल बनाए जाएगा ना रावी इद खोल देती हो दो दो धो ममा को दूद दो खोल देती हो दो आएद उसरी खोड़े कुनारी ओ तुम कुले के साथ तुम भी घर के बार चली जाना ठीक्ति कर देगा ना इतना मुश्किल से ममी ने लीपा है और रवी क्या कर रहा है पुरे घर में पूट जाएगा रवी बाभू मा चला पूरे घर में देख इतना महना से ममी ने लीपा है चलो रखो रवी को ममी से इसलिए अब उसका गुस्सा मुझ पर उतार रहा है रवी मा ममी पूरा खार कोड रहा है पापा के साथ मास्ता कर रहा है क्या खा रहा है बाभू रोटी के साथ तेल और नमक यह देखिए वही मैंने पापा को रोटी नमक तेल दिया और अचार दिया अभी बोल रहा है कि नहीं दिदी मैं भी पापा के चैसा खाओंगा मुझे भी दो नमक तेल और रोटी अच्छा लगता है बाभू खाने में करेगा बदमासी वा नू जरु कीज़ेंगा बहुत अच्छा लगता है सबजी का ज़रूत नहीं अगर सब्सक्राइब रहे नमक तेल और उसके साथ पराठा या फिरोटी ले लिजिए अचार रहे तो और ज्यादा अच्छा चार लग जाता है अचार लिया बाभू अचार लिया बाभू इतना चो क्या लेगा बाबू? छीकु नहीं है फ्रैंश, जुगान में खटम हो गया तो मैं क्या करूँ है? और कूछ लेए, यह बहुत सरा है बढ़ा किया निघलेगा इसमें अभी गिफ्ट निगलेगा। इसलिए रवी सब्सक्राइब ना रवी यह अदैग बाही ड anonymous निघला क्या रवी रहा कि चीला रवी दित galaxy कि इया और इसलिए browsers आधी में आखिए चार स्फ कोया औो तो थेर def conto गुलाबी तो उपर में अलग का लर्द का है किला दो बबू इसमें गिफ्ट है किसमें गिफ्ट है किसमें गिफ्ट है किसको रखा इसके अंदर करो यह दो ना बच्च्हा है बच्चा भो आर तुम नहीं आए ऑक्सिजन का कमिस अगा उसे नहीं करना चीए आपने दोस्त के साथ बहुत जादा मस्ती कर रहा था ना रभी हुआ जाने माली होटिया आपने से बहुत सारे लोगों कि यह कमेंट आते हैं तो आज मैं आप सभी को दिखाऊंगे अपने गाओ का हट्टिया कहां और कैसे लगता है और हम लोग कैसे सबजी अगेरा लेते के खाईगी पकोडी और मुर्चाइकिल में जाएगी नपरेदा मुर्चाइकिल में मुर्चाइकल में और यह देखिए भाई आर्दी जो है किसी जाएगी तो दिखाएगी इसे जाएगी हाँ इसे लोग है मर पास प्र kommt से लोग एडकाईक भॉट कर दो है गजया नपकरा आर्ट अगया है झाल झाल है प्केढ का होटाल वार की दोतो देखे हम वाही? वाही जी के दोताड के लिए पाथ भाबुजि के वाभी टोनोच बंदर क्या लिए है क्या लिए बाबु? बनाने के लिए लिए तुम्हारा नया है और रभी तुम्हारा दादी आदम का जवाना का यह ना किया कद ऑबू केतली ले काद र मौदय का अधा का नौ आधा Deutschरर है तुम्हेश प्रूंख आधा जैजर Kalari अधा फ्रूमल लेक्हां परणा पर दिशल ने हैं तुम नहीं खागी तुम खालो यह देखो भाई किसका केटली का ठकन गिरा किसका है भाई तुमारा है किसका अटिटोट यह देखो भाई हरे-हरे ताजे-ताजे भुटे और यह है घंगरा और ममी यहां पर फटा-फट सारे भुटे जो है छील रही है गर्मा-गरम विल्कुल गाउं की देशी चुले में भुटे बनेगे ना ममी यह देखो भाई कितने सारे जो है न फ्रैंट्सिद के छील के निकले तो अभी ममें ने सारे भुट्टे जो है छिल के रख दिये हैं अभी पकेगा सो भई मैंने डिनर बगेरा तो कर लिया है तो बस अब मुझे इस व्लॉक को एडिट करना है और इसके बात भी सो जाना है तो चलिए भई आज के व्लॉक को मैं यही पर एंड करती हूँ लेकिन उससे पहले आप में से बहुत सारे लोग यह चानना चाते होगे न जब मैंने पहली बार मतलब इतने पब्लिक के बीज गाओ में गाओ के हटिया बाजार में इतने पब्लिक के बीज व्लॉगिंग की कैमरा से रिकॉर्डिंग की तो मेरा एक्स्प्रियेंस जो है कैसा रा तो सच बताओं friends तो मैंने जितना गंदा सोचा था ना उतना गंदा ना मेरा experience नहीं रहा क्युकि मैंने सोचा था की बता नहीं यार क्या होगा लिधर सुरवात में तो बहुत ज़ाधा डर लग रहा था कि कैसे करपाउंगी करपाउंगी कि नहीं और लोगों का क्या reaction होगा लोग कुछ बोलेंगे तो नहीं क्या कहेंगे और भई मुझे इस बात कभी बहुत जादा डर था कि कहीं कोई ये ना बोल दे कि वीडियो क्यों बना रही हो क्या करी हो क्यों वीडियो बना रही हो वीडियो बनाना बंद करो ये सारे चीजे वगेरा वगेरा मैंने सोचा था कि कहीं ये ना हो लेकिन वही सच कहो तो उतना कंदा experience मेरा नहीं रहा आसानी से मैंने vlogging कर ली बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने vlogging कर ली हाँ लोगों को थोड़ा बहुत strange लगा लोगों ने ये भी पुझा कि वीडियो बना रही हो कोई नहीं ये तो normal है जब कोई गाहों में पहली बार इस तरह व्लोगिंग करेगा कैमरा से recording करेगा तो लोगों तो पुझेंगे ही लोगों का एक अजीब सारी action हो गाई तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा फ्रेंस पहली बार पब्लिक में व्लोगिंग करके और फ्रेंस मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे ना दीरे दीरे पब्लिक में व्लोगिंग करना श्टार्ट कर देना I hope कि आप सभी को मेरा ये प्यारा सा व्लोग पसंद आया ही होगा क्योंकि वही मैंने इतना बड़ा डियर जो लिया पहली बार एक गाउं की लड़की होकर गाउं के इस तरह हटिया में व्लोगिंग करना कैमरा से रिकॉर्डिंग करना मेरे लिए किसी डियर से कम नहीं तो भाई मैंने आप सभी के लिए इतना बड़ा डियर लिया कि आप सभी को भी मैं कुछ अलग दिखा सकूँ तो इस बात पर एक लाइक तो बनता है प्लीज लाइक कर देना जितना हो सके अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वेट क्या करो गाइस मैंने देखा है कि 70% लोग जो है वीडियो देखकर चले जाते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं कि भाई मैं भी बहुत चादा मैनत करनी हो और आप सभी कभी ये फ़र्स बनता है कि आप भी किसी के मैनत को अफ्रिसेट करो तो प्लीज भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हाँ इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो कर सकते हो मेरी इंस्टाग्राम आइडी है इंस्प्रेशन गलभाती जिसका लिंक आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो बही मैं मिलती हूँ आप सब से कल इसी टाइम में दो पर दो बजे एक नियो इंट्रेस्टिंग से लोग के साथ तक तक के लिए टेक केर गुडबाई आप साथ झाप से लोग के साथ गैडी है